अब आपको सही तरीके से आंसर मिलने वाला है सभी डाउट आपके किलियर हो जाएंगी इस वीडियो को देखने के बाद तो सबसे पहला जो question बच्चों का निकल के आ रहा था कि जो आपके preboot paper होने जा रहे हैं तो अभी YouTube पर डलना start हो चुके हैं दो से दीन दिन पहले ही YouTube पर paper डलना start हो चुके थे तो आप सभी का यही question था कि सरी paper original है या नहीं है क्योंकि आपने अपने चैनल पर अभी तक इसको upload नहीं किया है इसके अलावा परिक्षय थिती में क्या बदलाओ होने जा रहा है क्योंकि बहुत सारी वीडियो आपको ऐसी भी देखने मिली है YouTube पर जिसमें परिक्षय थिती में बदलाओ को लेकर update दिया गया साथ में कुछ जानकारियां आपको provide कराईगे तो बच्चो सारी question का अंसर आपको इसी वीडियो में देने जा रहा हूँ सबसे पहला जो question था आपका जिसमें सबसे ज़्यादा आप लोग doubtful रहे है कि जो यूटूब पर ये paper आये हुए है कि यही paper आपके प्रीबोट पर इच्छा में पूछे जाएंगे तो संभावना 50% है क्योंकि देखिएगा अभी जो update निकल के आये हैं सूत्रों के मताविक जो आपके papers हैं वो प्राचार की ID पर upload कर दिये गये तो अगर कोई यूटूबर जो होगा प्राचार के संपर्क में और उन्होंने ID से निकलवा लिए यह paper तो हो सकता है कि यह paper आपके आजाएं लेकिन इस पे अभी भरोसा करना पूर्ण तहाँ असत्य हुगा तो यहाँ पे आपके लिए थोड़ा बेट करना है जैसे ही बहुत सारे channels paper डाले लगे तो आप मान के चलिएगा कि यह original paper है दूसरा question था कि परिक्षातिती में क्या बदलाओं हो जाएंगे तो अभी थोड़ा बेट करिए परिक्षातिती में बदलाओं नहीं होंगे परिक्षातिती जो भी update आएगा तो 12 गंटे पहले बच्चों पढ़ाई में doubts आते हैं कहीं भी कभी भी अब चाहे आपका सवाल क्लास 30 से 12 आएटी जेई या नीट का हो या फिर cbac, up, बिहार, राजिस्तान या अन्ने स्टेट बोड का हो कोई भी सब्जेक्ट हो physics, chemistry, math, biology, science आपके सभी सवालों के जवाब आपको मिलेंगे सिर्फ doubtnet पर साथ ही doubtnet पर चल रही हैं क्लास 9 से 12 आएटी जेई और नीट के बच्चों के लिए online classes जिसका हिसा बनकर देश के सभी राजियों से बच्चे लेकर आए rank 1 तो आज ही doubtnet आप इंस्टॉल करो, अपने सभी doubts भगाओ और टॉप rank ले आओ पहले यहाँ पे notice के रूप में सभराज सिंग चोहान द्वारा दे दिया जाएगा यहाँ पे इसके पहले आपके 31 तक स्कूल बंद किये गए हैं लेकिन कोरोना की जो बहुत अच्छी खबर निकल के आई है कि कोरोना की cases कम होने लगे हैं तो जैसे जैसे कोरोना का प्रभाव कम होगा तो आपके इसकूल भी खुलेंगे और इसकूल खुलेंगे तो आपकी परिक्षाएं भी ली जाएंगे इसलिए प्रीवोर्ट परिक्षा भी बहुत important role अदा करने वाली है आपकी परिक्षाओ में तो आपको प्रीवोर्ट परिक्षा भी अच्छे से देनी है और जल्दी आपको सारे पेपर इसी चैनल पर प्रोवाइट करा दिये जाएंगे